नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जमीन मापी के लिए राजस्व विभाग ने लॉन्च किया e-mapi portal. आठ विश्वविद्यालयों के नौ शिक्षक व कर्मचारी नेता का वेतन पेंशन बंद। अयोध्या की तरह बिहार में भी बन रहा विराट रामायण मंदिर। मनीष कश्यप जल्द आ सकते हैं जेल से बाहर, मिली जमानत। सौरव गांगुली को इस खिलाड़ी में दिखी धोनी की झलक। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। जमीन मापी के लिए राजस्व विभाग ने लॉन्च किया e-mapi portal. बिहार के लोगों को अब जमीन की मापी के लिए दफ्तर के चक्कर नहीं लगाने होंगे। दरअसल बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री Alok Mehta के द्वारा मुख्य सचिवालय स्थित अपने विभागीय कार्यालय में e-mapi portal www.emapi.bihar.gov.in launch किया गया है। ऐसे में अब लोग इस वेबसाइट के माध्यम से आवेदन कर और उचित फीस देकर अधिकतम 30 दिनों में जमीन की मापी और इसके कागजात अंचल कार्यालय से ऑनलाइन प्राप्त कर सकते हैं। वहीं विभाग के मंत्री Alok Mehta के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इसके तहत दोगुना फीस देकर तत्काल मापी की भी व्यवस्था की गई है। इसमें अंचल अधिकारी अधिकतम 10 कार्य दिवस के भीतर मापी की प्रक्रिया पूर्ण करना सुनिश्चित करेंगे। महायोगिनी मेला का हुआ शुभारंभ, पड़ोसी देश से भी घूमने आते हैं लोग। बिहार के सहरसा में लगने वाले रक्तकाली चौसठ महायोगिनी मेला का शुभारंभ हो चुका है। बता दें कि इसका उद्घाटन जिलाधिकारी वैभव कुमार चौधरी के द्वारा किया गया, जिसमें डीएम सदर थाना अध्यक्ष श्री राम सिंह, मेला कमेटी के अध्यक्ष मोहन झा सहित कई मेला के कार्यकर्ता मौजूद रहे। मालूम हो कि यह मेला चौदह जनवरी दो हजार चौबीस तक चलने वाला है। वहीं इस मेले में विभिन्न राज्यों से व्यापारी पहुंचे हैं और साथ ही इस मेले में कई तरह के झूले भी लगाए गए हैं। बता दें कि इस मेले में न केवल कोसी क्षेत्र के लोग घूमने आते हैं, बल्कि इसके अलावा इस मेले में नेपाल से भी लोग घूमने आते हैं। इस बारे में मेला कमेटी के सदस्य अमृत राज के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस मेला में जहां भारत के विभिन्न प्रांतों की कलाकृतियों को देखा जा सकता है, वहीं अपनी संस्कृति को संरक्षित रखते हुए उसके संवर्धन के पुख्ता प्रयास भी किए जा सकते हैं। देश के विभिन्न प्रांतों से दुकानदार पहुंचे हैं, वहीं लोगों के मनोरंजन के लिए अनेक संसाधन लगाए गए हैं। Kisan Samman Nidhi के लिए बिहार डाक सर्कल चला रहा अभियान। बिहार के किसानों को प्रधानमंत्री Kisan Samman Nidhi की राशि मिल सके, इसके लिए बिहार डाक सर्किल की ओर से एक अभियान चलाया जा रहा है। ऐसे में इस अभियान के तहत किसी भी निकटतम डाकघर में एनपीसीआई से जुड़ा आईपीपीबी खाता खुलवाकर इस Kisan Samman Nidhi की राशि पाई जा सकती है। मालूम हो कि इस अभियान को विकसित भारत संकल्प यात्रा से जोड़कर चलाया जा रहा है। वहीं इन सबके अलावा कई और योजनाओं का भी लाभ लोगों के घर तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, जिसमें भारत सरकार की आयुष्मान भारत योजना, उज्ज्वला योजना, सुकन्या समृद्धि योजना समेत कई योजनाओं के नाम शामिल हैं। बता दें कि लोग आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और न्यूनतम दो सौ रुपए की राशि से आसान प्रक्रिया में निकटतम डाकघर में खाता खुलवा सकते हैं।
आठ विश्वविद्यालयों के नौ शिक्षक व कर्मचारी नेता का वेतन पेंशन बंद। उच्च शिक्षा निदेशक रेखा कुमारी की ओर से बिहार के आठ विश्वविद्यालयों के नौ शिक्षकों एवं कर्मचारी नेता का बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के निर्देशों का विरोध करने के कारण वेतन और पेंशन बंद करने को लेकर संबंधित कुल सचिवों को आदेश जारी किया गया है। बता दें कि सभी शिक्षक और कर्मचारी नेता बिहार राज्य विश्वविद्यालय कर्मचारी महासंघ और पटना विश्वविद्यालय कर्मचारी संघ के पदाधिकारी हैं। मालूम हो कि कुल सचिवों को दिए गए निर्देश के अनुसार इन पदाधिकारियों के द्वारा शिक्षा विभाग के निर्देश का विरोध किया गया है, जो विभागीय हित के विरुद्ध है और सरकार की छवि को धूमिल करने वाला है। ऐसे में इन पदाधिकारियों के संतोषजनक स्पष्टीकरण मिलने तक इनके पेंशन और वेतन पर रोक लगा दी जाए। बिहार में पहली बार हुई हेलीकॉप्टर से छापेमारी। बीते दिन स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत अपने टीम के साथ बिहार के किशनगंज जिला के जिला अस्पताल, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और स्वास्थ्य उपकेंद्रों का निरीक्षण करने पहुंचे। बता दें कि निरीक्षण के दौरान यह पाया गया कि किशनगंज के ग्रामीण क्षेत्र के अस्पतालों में इलाज किया जा रहा और मरीजों को मुफ्त दवाएं दी जा रही हैं। इस बारे में स्वास्थ्य विभाग के सचिव संजय कुमार सिंह के द्वारा बताया गया कि निरीक्षण कार्यक्रम को पूरी तरह से गोपनीय रखा गया था। उन्होंने बताया कि अपर मुख्य सचिव के साथ मुख्यालय स्तर के शीर्ष सात पदाधिकारी हेलीकॉप्टर से किशनगंज पहुंचे थे। वहां पर अपर मुख्य सचिव ने खुद ठाकुरगंज और छत्तरगाछ अस्पताल का निरीक्षण किया, जबकि उन्होंने पाठीय अस्पताल का निरीक्षण किया। Corona वायरस को लेकर बिहार में अलर्ट। बीते दिन केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा देश के सभी राज्यों के स्वास्थ्य विभाग के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की मदद से समीक्षा बैठक की गई, जिसमें उनके द्वारा Corona को लेकर सभी राज्यों को अलर्ट मोड में रहने को कहा गया। वहीं अब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री के निर्देश के बाद बिहार स्वास्थ्य विभाग के सचिव संजय कुमार सिंह के द्वारा बताया गया कि Corona के नए वेरिएंट को देखते हुए अस्पतालों को आरटीपीसीआर जांच बढ़ाने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही उन्होंने सभी प्रकार के इन्फ्लुएंजा रोगियों की जाँच को भी कहा गया है। आरटीपीसीआर में सिटी वैल्यू कम आने पर जीनोम सीक्वेंसिंग कराने का निर्देश दिया है। स्वास्थ्य विभाग ने अस्पताल आने वाले सर्दी, खांसी, बुखार यानी इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस या सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के लक्षण वाले स्थानीय रोगियों की जांच के निर्देश दिए हैं। अयोध्या की तरह बिहार में भी बन रहा विराट रामायण मंदिर। महावीर मंदिर न्यास के सचिव आचार्य किशोर कुणाल के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर यह जानकारी दी गई कि महावीर मंदिर ट्रस्ट के द्वारा बिहार के पूर्वी चंपारण में अयोध्या की तरह ही विराट रामायण मंदिर का निर्माण करवाया जा रहा है। बता दें कि इस मंदिर का निर्माण सुपरविजन टाटा कंसल्टिंग के द्वारा किया जाएगा। इसको लेकर टाटा कंसल्टिंग इंजीनियर्स लिमिटेड और महावीर मंदिर के न्यास के बीच एक समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है। इस मंदिर को वर्ष दो हजार छब्बीस में श्रद्धालुओं के लिए शुरू कर दिया जाएगा। वहीं इस मंदिर का निर्माण करने वाली कंपनी के महाप्रबंधक सौरभ मूले के द्वारा बताया गया कि उनकी कंपनी विराट रामायण मंदिर के निर्माण की गुणवत्ता, सुरक्षा, डिजाइन, टाइमलाइन आदि का पर्यवेक्षण करेगी।
मनीष कश्यप जल्द आ सकते हैं जेल से बाहर, मिली जमानत। बीते दिन पटना हाईकोर्ट के जस्टिस सुनील पनवर के द्वारा मनीष कश्यप की जमानत याचिका पर सभी संबंधित पक्षों की दलीलें सुनने के बाद दो मामलों में जमानत दे दी गई है। वहीं मनीष कश्यप को पहले से ही आर्थिक अपराध इकाई के दो मामलों में जमानत मिल चुकी है। इस बारे में मनीष कश्यप के अधिवक्ता आदेश राज सिंह व अधिवक्ता सौरभ राय के द्वारा बताया गया कि मनीष कश्यप के खिलाफ कई मामले दर्ज थे जिसमें जमानत मिल चुकी है। वहीं पटना हाईकोर्ट के द्वारा जिस मामले में जमानत दी गई है उसके बाद वो जेल से बाहर आ जाएंगे। उन्होंने कहा कि कुछ कागजी कार्यवाही पूरी करने के बाद मनीष कश्यप की रिहाई हो जाएगी। विशेष शिक्षक पात्रता परीक्षा की उम्र सीमा में मिली 10 साल की छूट। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के प्राथमिक शिक्षा निदेशक मिथिलेश मिश्र के द्वारा बिहार बोर्ड को एक पत्र लिखकर यह जानकारी दी गई है कि अब बिहार विशेष विद्यालय शिक्षक पात्रता परीक्षा में अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु सीमा में 10 वर्षों की छूट दी गई है। इसके साथ ही कई नए विषय के अभ्यर्थियों को विषय के अभ्यर्थियों को शामिल करने का भी निर्णय लिया गया है। बता दें कि पत्र में कहा गया है कि राज्य विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 में है कि इसके लागू होने के बाद अधिकतम आयु सीमा में दस वर्ष की छूट दी जाएगी। न्यूनतम पचास अंकों के साथ मान्यता प्राप्त वीवी से स्नातक संघ BCA, BSc biotechnology, BSc electronics engineering से स्नातक और सांख्यिकी विषय में स्नातक योग्यताधारी को भी आवेदन करने की छूट दी जाए। बासुकीनाथ झा को मैथिली भाषा के लिए मिला साहित्य अकादमी पुरस्कार। बीते दिन साहित्य अकादमी के द्वारा वर्ष 2023 के लिए अलग अलग पुरस्कारों की घोषणा की गई, जिसमें यह भी बताया गया कि मैथिली भाषा के लिए प्रोफेसर बासुकीनाथ झा को उनके निबंध संग्रह बोध संकेतन के लिए 2023 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाएगा। मालूम हो कि प्रोफेसर बासुकीनाथ झा मैथिली साहित्य और साहित्यिक संस्थानों से जुड़े हुए हैं। इन्हें पहले भी इनके साहित्य साधन के लिए बिहार सरकार के द्वारा ग्रियर्सन पुरस्कार, अमेरिकन बायोग्राफिकल इंस्टीट्यूट के मैन ऑफ the year पुरस्कार और मिथिला विभूति सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है। वहीं जिस निबंध संग्रह बोध संकेतन के लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, वह मुख्य रूप से उनके द्वारा विभिन्न किताबों के लिए लिखे गए भूमिका का संकलन है। बता दें कि उन्हें यह पुरस्कार वर्ष 2024 के 12 मार्च को कमानी सभागार में आयोजित कार्यक्रम में प्रदान किया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी इन्हें इनकी इस उपलब्धि पर शुभकामनाएं दी गई हैं। एक्स ट्विटर हुआ क्रैश, यूजर्स को हुई भारी परेशानी। आज सुबह 11 बजे माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स में तकनीकी खराबी आ गई, जिसके बाद एक्स पर नियमित ट्वीट के बजाय आपकी टाइमलाइन में आपका स्वागत है दिखाया जा रहा था। ऐसे में एक्स के क्रैश होने से यूजर्स को पूरी दुनिया में परेशानी का सामना करना पड़ा। मालूम हो कि यह पहली बार नहीं है कि एक्स को आउटेज का सामना करना पड़ा है। खुद प्लेटफॉर्म पर भी हैशटैग ट्विटर डाउन ट्रेंड हो रहा था। हालांकि उस पर क्लिक करने पर कोई पोस्ट सामने नहीं आ रहे हैं। होम पेज पर फीड से सब कुछ गायब थे, न पोस्ट दिखाई दिए और न ही मीडिया फाइल दिखाई दे रही थी। बस होम पेज पर वेलकम टू एक्स लिखा आ रहा था, जिसके ठीक नीचे लेट्स गो का बटन दिखाई दे रहा था, जिस पर क्लिक करने से कुछ ट्विटर हैंडल सामने आ रहे थे।
सीएम नीतीश के हिंदी आनी चाहिए वाली बयान को सदगुरु ने बताया तुच्छ। दिल्ली में हुई इंडिया गठबंधन की बैठक में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दिए गए बयान कि हिंदी आनी चाहिए को सदगुरु जग्गी वासुदेव के द्वारा तुच्छ बताते हुए सीएम नीतीश को ऐसे बयानों से बचने को कहा गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा है कि आदरणीय नीतीश कुमार जी, हिंदुस्तान का मतलब वह भूमि है जो हिमालय और इंदु सागर के बीच स्थित है या हिंदुओं की भूमि है, न कि हिंदी भाषा की भूमि। राज्यों को भाषाई विभाजन इस समझदारी के साथ किया गया था कि देश में सभी भाषाओं को समान दर्जा प्राप्त होगा, भले ही उन्हें बोलने वाली आबादी में बड़ा अंतर हो। आपसे आदरपूर्वक अनुरोध है कि ऐसे तुच्छ बयानों से बचे, क्योंकि ऐसे कई राज्य हैं जिनकी अपनी भाषा, साहित्य और संस्कृति जुड़ी हुई है। सीएम नीतीश के नाराजगी के अटकलों को जेडीयू ने नकारा। इंडिया गठबंधन के बैठक के बाद ऐसी खबरें चल रही थी कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नाराज हैं, लेकिन अब इन खबरों पर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा नकार दिया गया है। बता दें कि उन्होंने मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए कहा कि कोई नाराज नहीं थे, नीतीश जी बैठक के अंत तक थे। हम लोग बैठक खत्म होने के बाद सोनिया जी से, राहुल जी से और खड़गे साहब से अनुमति लेकर आए। ये आपसी मनगढ़ंत कहानी है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सीएम से संसद मिलना चाहते थे, चूंकि सीएम दिल्ली में थे और सभी सांसद भी मौजूद थे। सीएम ने समय दिया तो सभी आकर मिले। गठबंधन में कोई दिक्कत नहीं है, या आपको दिक्कत दिख रही है। सौरव गांगुली को इस खिलाड़ी में दिखी धोनी की झलक। 19 दिसंबर को दुबई में आयोजित आईपीएल 2024 के मिनी ऑक्शन में कई अनकैप्ड खिलाड़ियों ने भी सुर्खियां बटोरी, जिसमें से एक झारखंड के कुमार कुशाग्र भी हैं, जो कि एक विकेटकीपर बल्लेबाज है। इन्हें दिल्ली कैपिटल्स के द्वारा 7.2 करोड़ में खरीदा गया है। ऐसे में कुमार कुशाग्र के पिता शशिकांत के द्वारा द इंडियन एक्सप्रेस से बात करते हुए एक बड़ा खुलासा किया गया। उन्होंने कहा कि ट्रायल में गांगुली उनकी छक्का मारने की क्षमता और मैदान पर खेलने की क्षमता से प्रभावित हुए। कुशाग्र की कीपिंग कौशल ने भी गांगुली को प्रभावित किया और यहां तक कि उन्हें बताया कि उन्हें में एम एस धोनी की झलक दिखती है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ पांच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। वहीं मुजफ्फरपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपए और डीजल की कीमत छियानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव पांच शून्य रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार के किस जिले में महावीर मंदिर ट्रस्ट के द्वारा विराट रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? ऑप्शन ए पश्चिमी चंपारण, ऑप्शन बी पूर्वी Champaran, option C Patna, option D Nawada.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पूर्वी चंपारण। अगला सवाल, महायोगिनी मेला कब तक चलने वाला है? ऑप्शन ए 8 जनवरी 2024, ऑप्शन बी 10 जनवरी 2024, ऑप्शन सी 12 जनवरी 2024, ऑप्शन डी 14 जनवरी 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 14 जनवरी 2024। अगला सवाल, विशेष शिक्षक पात्रता परीक्षा की उम्र सीमा में कितने साल की छूट मिली है? Option A 10, option B 8, option C 6, option D 4। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 10। अगला सवाल, किशनगंज में आज पेट्रोल की कीमत क्या है? ऑप्शन ए एक सौ आठ दशमलव छह शून्य, ऑप्शन बी एक सौ सात दशमलव पाँच नौ, ऑप्शन सी एक सौ नौ दशमलव नौ शून्य, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक सौ नौ दशमलव नौ शून्य। अगला सवाल, कुमार कुशाग्र को सात दशमलव दो करोड़ रुपए में आईपीएल ऑक्शन 2024 में किस टीम के द्वारा खरीदा गया है? Option A Delhi Capitals, option B Chennai Super Kings, option C Kolkata Knight Riders, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दिल्ली कैपिटल्स। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्लाह पलवी, गोनर शर्मा, राजकिशोर महतो, वेद प्रकाश सिंह, दीनानाथ प्रसाद, नौशद राजा, कुश कुमार यादव, बाबूलाल मरांडी, इरफान आलम, ऋषिकेश शाह, धीरज कुमार यादव, लक्ष्मी मेहता, उमेश सिसदेव, पिंकू कुमार, बिट्टू कुमार, रमन कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार मौजूदा भारतीय टीम में किस खिलाड़ी में महेंद्र सिंह धोनी की छवि है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।